तो कैसे हो मेरा भाई हो मैं हाजरू करने वीडियो को सब्सक्राइब हां पर आज के इस वीडियो में जो वन काड का अप्लिकेशन आता है जैसे कि आप लोग मेरे स्क्रीन पर हैं तो यह जो वन काड मिटल काड होता है यह IDFC बैंक के द्वारा प्रवाइड किया जाता है अग चैल लो इस वीडियो को देख लें तो आपको आइडिया मिल जाएगा कि मैं किसके बारे में बात कर रहा हूं वन काड क्या होता है IDFC बैंक द्वारा प्रवाइड किया जाता है जैसे कि मैं आपको बताया तो यह बेसिकली एक मेटल काड प्रवाइड करती है सेम आपके क्र रिजिस्टर करना मैं उसको इपर वीडियो बनाया हूँ आप जाके चेक कर सकते हूं इस वीडियो को तो है पर देखिए मुझे अपना फोर डिजिट का है पर पासकोड डालना है पिन कोड मतलब पासफोड डाल के लॉग इन कर लेना है तो चलिए यहां पर मैं डाल लेता जैसे देखिए डाउनलोड मतलब पासकोड डाल के लॉग इन करेंगे तो देखिए फिर्स्ट आपको होमपेज पर कुछ जैसा एंटरफेस देखेगा जैसा कि आप लोग मेरे स्क्रीन पर यहां पर देखिए उपर टॉप में आपको आपका वनकाट देखने के लिए मिले कर और ऑफili करेंगे तो पीज अंब करने कुट करने के भद आपके डिंवर ट्रांजेशन हुए है हैं जैसे की नीचे देखिए मेरा नॉवंबर में कोई बहुत आई इंगे बिखा रहा है क्योंकि मैं यह जो card है अभी November में ही मेरा apply हुआ था तो मैं December से इसे use कर रहा हूँ तो अभी Jan में अगर मैं use करूंगा तो उसका पूरा details यहां पर दिखाएगा तो आप जैसे उस पर click करेंगे तो आपको पूरा details देखने के लिए मिलेगा अब मान लिजे कभी कभी क्या होता है कि आपको reward points मिलते है तो अगर मान लिजे आपका reward points ज्यादा है आप चाहते हैं अपने reward points को इससे cover करना तो जैसे कि आप लोग यहां पर देख पार है 3714 का मैंने fuel ड़ा है उसके उपर देखिए मेरे को यहां पर 43 rupees refund मिला है तो मतलब यह 2% के इसाब से charge करते हैं यह लोग जैसे कि आप लोगों को पता होगा credit card में होता है search as a severe तो यहां पर मेरे को 43 वाफिस मिल गया है और यहां पर देखिए अब जैसे मेरा amount देख पार है आपको 37 reward points चीए इसके लिए यह compensate करने के लिए आपका amount इससे आपका replace हो जाएगा तो आपको amount भरने की ज़रूत नहीं पड़ेगे तो आप ऐसे इसे अपना reward points है उसे cash में बदल सकते हैं अपने statement में तो हम इसे done पर click करते हैं तो फिलार मेरे पास नहीं है तो हम फिछ से ले आते होम पर अब home page आने के बाद यहां पर दिखिए full payment यहां पर दिख पा रहे हैं तो यहां पर एक चीज में आपको और बता दूँ जो one card का statement है वो आपका हर महीने को एक तारिक को generate होता है मतलब मान लिजे अगर अब December में यूज़ करते हैं तो Jan 1st को होगा Jan 1st को जैसे आपका bill generate होगा उसके बाद आपको 18 days का time मिलता है उसको amount को बरने के लिए तो इस बात का ध्यान रख लें आप यहां पर वैसे भी आपको जैसे वह home पे login करेंगे तो आपको उपर दिखाएगा जैसे कि आप लोग को यहां पर दिखा रहा है full paid next statement available on first jan को उसके statement देख सकते हैं उसके side में देखिए आपको rewards point का option मिलेगा यहां पर देखिए box type का होगा अब जैसे में पर click करेंगे तो आप देखिए फिलाल मेरे पास available reward points 74 और यहां पर देखिए readme कर सकता हूं हमें से फिलाल मैं readme नहीं कर पाऊंगा क्योंकि इसके लिए ज्यादा आप अपर दिखायागा की आप कहा कहा पर इस्ट्पैंट करेंगे तो आपको कितना यहां पर मतलब reward points मिलेगा तो आप पूरा यह feature से यहां पर देख सकते हैं तो यह पूरा reward points के बारे में हैं तो आप यहां पर अपना reward points जो है redeem कर सकते हैं और भी बहुत सारी facility यहां से कर सकते हैं अब यह हो गया आप हम देखिया है पर लास्ट आप्शन पर आते हैं प्रोफाइल आप जैसे यहां पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बढ़ देखिए आपको उपर नाम दिखाएगा नीचे आपका फोन नमबर दिखाएगा तो मैं इसे हैट किया हूँ उसके नीचे से कि मैं आपको बताया कि हर महीने को यह अपना बिल जन्रेट होता है तो आप यहां पर देख पा रहा है आप यहां पर देखें लॉट कर सकते हैं और भी बहुत सारी फीचर है अब चलिए मैं आप बैक जाके दिखाता हूं आपको ओम पर कि आपको अपना काड़ डिटेल कैसे देखना है अब देखें जैसे होम पर आ जाएंगे तो आप देखें ऊपर मेरा काड़ दिखा रहा है तो यहां पर देखें टोटल आउटस्टेंडिंग अमाउंट अवलेबल लिमिट मेरा 26,000 है अब जैसे हैं आप देखें काड़ डिटेल्स का उप्शन में लेगा आप जैसे हैं आप क्लिक करेंगे यहां पर क्लिक करने के पर देखें वन काड़ का अप्शन दिख जाएग तो मैं इस वीडियो में बता रहा हूं तो यह अभी मतलब यहां पर आनेवल नहीं है यह तो मैं आपको पहले बता दे रहा हूं यह और नीचे देखें आप स्वाइब टू पे अगर मान लिजे जैसे कि आप लोगों को पता हुए आप कभी भी कार्ट का डिटेल्स डालके पेमेंट करते हैं तो आपको OTP पूछा जाता है तो अगर आप OTP नहीं डालना चाहते हैं तो आपको फोन के ऊपर एक पॉप अप आएगा मैसे नोटिफिकेशन आता है आप जैसे उसे स्वाइब करेंगे तो आपको OTP की ज़रुवत नहीं पड़ेगी आपका पेमेंट सक यह राइट में आप जैसे स्वाइब करेंगे तो मैं आहापे करके दिखा दे रहा हूँ आपको तै smartest कि मैंने लेफ्ट में स्वाइब किया इसे तो स्वाइब करते हैं तो अपर इसके लिए प्रowane आपको कोई जोइनिंग फीस वगरा नहीं देना है तो मैं इसके अउपर अलग से वीडियो बनाया हो कि क्या है क्या नहीं है अब जाकर description में देख सकते हैं आइब टन में मिल जाएगा आपको उस वीडियो के बारे में तो आज की वीडियो बस इतना ही I hope अपलों कोई उड़ी अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो बने रहे हमारे चैनल पे हम मिलते हैं अगली उड़ी में एक और ना ऐसे ही बैंकिंग टॉपिक के साथ पुमारे चैसे बाने अच्छी लगी हैं अच्छी लगी हो गपाँ एक यावारे चैसे पापँ के साथ अच्छी लगी हैं कर दो